सो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to the channel again. आज की वीडियो में हम बात करेंगे, काफी सारी वैकेंसीज आई हुई है IDBI Bank के अंदर और ये Notification हाल फिलहाल में आया हुआ था और इस Notification में 2100 वैकेंसीज निकली हुई हैं और इन वैकेंसीज को इजीली apply आप कर सकते हैं। इन वैकेंसीज को apply करने के लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए। अगर आपके पास ग्रेजुएशन में से चाहे बीए, बीकॉम, बीएससी आप किए हुए हैं तो आप इन वैकेंसीज को इजीली apply कर सकते हैं। एक चीज और मैं बताना चाहूंगा, क्या पैटर्न रहेगा, क्या आपका eligibility criteria रहेगा, कौन-कौन सी वैकेंसीज कितनी कितनी निकली हुई है, किस किस क्राइटेरिया में निकली हुई है, डिटेल से बताने की कोशिश करूंगा ताकि आपको बात समझ में आए। वीडियो शुरू करने से पहले एक आपकी सपोर्ट चाहिए, लाइक सब्सक्राइब बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा आपको, ये जो वैकेंसीज है IDBI Bank के अंदर निकली हुई है और ये टोटल जो वैकेंसीज है 2100 वैकेंसीज निकली हुई है और ये वैकेंसीज दो डेजिग्नेशंस पे निकली हुई है। एक junior assistant manager JAM grade O में है ये वैकेंसी। इसी तरीके से जो दूसरी वैकेंसी है एग्जीक्यूटिव की vacancy sales and operation ESO के अंदर, और ये कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे ये वैकेंसीज है। अब इन वैकेंसीज को देखिए कौन कौन सी वैकेंसीज कितनी कितनी निकली हुई, सबसे पहले हम इस चीज पे बात करेंगे। जूनियर असिस्टेंट मैनेजर की 800 वैकेंसीज निकली हुई है, 324 जनरल के अंदर है, एससी के अंदर 120 वैकेंसीज है, एसटी के अंदर 60 वैकेंसी है, 216 ओबीसी के अंदर है, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 80 वैकेंसीज है। इसी तरीके से पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट में भी अलग अलग क्राइटेरिया कैटेगरीज वाइज डिवाइड हो रखी है, आप चेकआउट कर सकते हैं। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से जाके आप चेकआउट कर सकते हैं, खुद Notification पढ़ सकते हैं, apply कर सकते हैं। अगर आप नए हैं चैनल को चेकआउट भी कर सकते हैं, काफ़ी सारी अपडेट्स आपको इस चैनल पर मिल जाएंगी, अलग-अलग वीडियो के माध्यम से अलग-अलग कंपनीज में jobs काफ़ी सारी आ रखी हैं, मैं अपडेट देता रहता हूं, तो आप चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को दोबारा से रिज्यूम करते हैं। एग्जीक्यूटिव सेल्स एंड ऑपरेशंस में जो वैकेंसीज है 1300 वैकेंसीज निकली हुई है, पाँच सौ अट्ठारह अट्ठावन जनरल के अंदर वैकेंसी है, 200 एससी के अंदर है, 86 वैकेंसी एसटी के अंदर है, ओबीसी के अंदर 326 वैकेंसी, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंदर 130 वैकेंसी है, पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट है तो इसमें भी कैटेगरीज वाइज अलग अलग डिफाइन कर रखी है, तेरह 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 तेरह, मतलब P V H, H H, O H, M D, I D के अंदर तेरह तेरह वैकेंसीज निकली हुई है। अब आपकी जो क्वालिफिकेशन कैलकुलेट की जाएगी, cut off date of for eligibility criteria, age की और एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो कैलकुलेट की जाएगी 1 नवंबर 2023 तक कैलकुलेट की जाएगी। 1 नवंबर दो हज़ार, 2023 से पहले पहले आपकी डेट इतनी होनी चाहिए, एज इतनी होनी चाहिए, कैलकुलेशन जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो इतनी होनी चाहिए, वो आगे मैं बताऊंगा कितनी होनी चाहिए। एडवर्टाइजमेंट डेट नवंबर 22 को आया था 2023 को। इसी तरीके से पेमेंट एप्लीकेशन जो है वो 22 नवंबर से 6 दिसंबर इसकी लास्ट डेट है। आप 6 दिसंबर तक इन वैकेंसीज को apply कर सकते हैं, 6 दिसंबर तक इन वैकेंसीज को apply कर सकते हैं, 6 दिसंबर इसकी लास्ट डेट है। टेंटेटिव डेट्स ऑनलाइन टेस्ट इसमें कंडक्ट होगा जूनियर असिस्टेंट मैनेजर का 31 दिसंबर को होगा 2023।
को। इसी तरीके से जो एग्जीक्यूटिव सेल्स एंड ऑपरेशंस में वैकेंसी है उसका भी 30 दिसंबर 2023 को सैटरडे में कंडक्ट होना है। अब देखिए eligibility criteria क्या रहेगा इसमें, एज मिनिमम 20 साल होनी चाहिए, मैक्सिमम 25 साल होनी चाहिए। और education qualification junior assistant manager, देखिए एज तो दोनों में सेम ही रहेगी, मगर एजुकेशन क्वालिफिकेशन पे हम बात करते हैं तो देखिए बैचलर डिग्री आपकी चाहिए विथ 60% आपके मार्क्स होने चाहिए अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। S C S T P W candidate है तो पचपन परसेंट आपके मार्क्स होने चाहिए। इसी तरीके से एग्जीक्यूटिव सेल्स ऑपरेशन में जो वैकेंसीज हैं उसमें भी सिर्फ ग्रेजुएशन ही आपकी रिक्वायर्ड है, कोई डिप्लोमा नहीं चाहिए, ग्रेजुएशन ही चाहिए। अब देखिए passing only a diploma course will not be considered, अगर आपने खाली डिप्लोमा कर रखा है तो कंसीडर नहीं किया जाएगा, आपकी डिग्री ही होनी चाहिए। इसी तरीके से अब देखिए जूनियर असिस्टेंट की जो सैलरी रहेगी वो 6.14 lakh to 6.50 lakh class A city on the time of joining. Between range बता दी गई है छः छः लाख चौदह हज़ार से लेकर छः लाख पचास हज़ार के बीच में आपकी इसमें सैलरी रह सकती है। और ये जो सैलरी रहेगी ये आपकी पर ईयर रहेगी, पर एनम सैलरी। इसमें annual increment shall be granted, annual increment भी इसमें आपको मिलेगा जो जो एज पर द नॉर्म्स है IDBI Bank के। इसी तरीके से आप देखिए कंसोलिडेट जो वैकेंसी की जो सैलरी है आपकी उनतीस हज़ार रुपये पर मंथ रहेगी फर्स्ट ईयर, और इकतीस हज़ार जो रहेगी वो सेकंड ईयर इसमें आपकी सैलरी रहने वाली है। एग्जीक्यूटिव एंड सेल्स जिसको हम एस ई एस ओ बोलते हैं। इसी तरीके से अब देखिए दूसरी जो वैकेंसीज है, आ, मैं आ जाता हूँ अब आपके सिलेक्शन प्रोसीजर पे क्या रहेगा। तो सिलेक्शन प्रोसीजर शेल कंप्रोमाइज, इसमें जो ऑनलाइन टेस्ट होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे, उसके बाद उसके बाद पर्सनल इंटरव्यू होगा, उसके बाद रिक्रूटमेंट मेडिकल टेस्ट होगा। चार स्टेप्स में अगर आप चार स्टेप्स क्लियर करते हैं तो आप इस वैकेंसी को पा सकते हैं। इसी तरीके से जो आपका जूनियर असिस्टेंट मैनेजर का जो पैटर्न रहेगा लॉजिकल, अब इसमें देखिए सिलेबस दे रखा है, logical reasoning, data analyse, interpretation, साठ नंबर्स के क्वेश्चन आएंगे, साठ ही मार्क्स के आएंगे। इसी तरीके से इंग्लिश लैंग्वेज में से आएगा, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में से आएगा, general economy, banking awareness, computer IT में से साठ मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, साठ ही क्वेश्चन आएंगे ये। अब रॉन्ग पेनल्टी भी लगेगी, अगर आपने रॉन्ग इसका आंसर दिया तो zero two zero point two five इसमें कैलकुलेट किया जाएगा, कट किया जाएगा आपका नंबर। पर्सनल इंटरव्यू क्या रहेगा वो चेकआउट कर लीजिएगा। eligibility criteria, अब देखिए रिलैक्सेशन इसमें दे रखी पाँच साल की रिलैक्सेशन है, एस सी एस सी क्लास की है। इसी तरीके से ओबीसी के लिए तीन साल की रिलैक्सेशन है, पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट के लिए दस साल की रिलैक्सेशन है।
अब एजुकेशन क्वालिफिकेशन ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया है, साठ परसेंट आपके बीए में होनी चाहिए या बीकॉम बीएससी जो भी आपने ग्रेजुएशन में किया है, अगर आप जूनियर असिस्टेंट मैनेजर की वैकेंसी apply कर रहे हैं। और अगर आपका 59.99% भी है वो भी कंसीडर नहीं किया जाएगा, 60% ही आपके कंसीडर किया जाएगा। एग्जीक्यूटिव सेल्स एंड ऑपरेशंस में भी आपका देखिए ग्रेजुएशन ही चाहिए, पासिंग ओनली या डिप्लोमा कोर्स, डिप्लोमा नहीं चाहिए, पूरी ग्रेजुएशन इसमें होनी चाहिए और आपके पास तीनों साल की मार्कशीट भी होनी चाहिए। कंप्यूटर आपको the candidate are expected to have a profession computer, computer आपको अच्छा आना चाहिए। apply कैसे करना है देखिए, 22 नवंबर से आप apply कर सकते थे इसको 6 दिसंबर के बीच में, 6 दिसंबर इसकी लास्ट डेट है। और apply करने से पहले पहले personal email ID, mobile number आपके पास होना चाहिए जो एक्टिवेट रहेगा, क्योंकि आगे चल के वही आपके काम में आने वाला है, उस पर आपको अपडेट्स भी मिलेंगी। और स्कैन, फोटोग्राफ्स, थंब इम्प्रेशन, सारे स्कैनिंग डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। एप्लीकेशन प्रोसीजर देखिए, अब इसमें सिग्नेचर और इसमें हर एक चीज़ दे रखी है। आपको इसमें विजिट कहाँ करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। W W W dot I D B I bank dot in पर आपको जाना है, वहाँ करियर्स के सेक्शन पे जाना है, करंट ओपनिंग पे जाना है, recruitment of junior assistant manager और रिक्रूटमेंट और, और एग्जीक्यूटिव पे क्लिक करना है। वहाँ जाके आपको नया रजिस्ट्रेशन करना है और step by step follow up करके इन वैकेंसीज को apply करना है। अब देखिए ऑनलाइन फीस जो रहेगी आपकी S C S T candidate है दो सौ रुपये रहेगी, इसके अलावा आप कैंडिडेट है तो आपकी एक हज़ार रुपये इसमें फ़ीस रहेगी। लिंक डाल दूंगा मैं डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके डायरेक्टली आप इन वैकेंसीज को apply कर सकते हैं। बाकी देखिए आपका जो डॉक्यूमेंट चेकलिस्ट दे रखी है इसके अंदर, document sought in respect of age, documents, education qualification, caste, work experience, सारी चीज़ इसके अंदर दे रखी है। बाकी सारी चीज़ मैंने आपको कवर अप कर ही दी है। अगर अभी भी आपको किसी सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है मुझे कमेंट बॉक्स में लिखना ज़रूर याद रखिएगा। बाकी आप एक बार खुद भी Notification इसको पढ़ सकते हैं, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जा सकते हैं, लिंक Notification की भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से जाके खुद भी एक बार आप चेकआउट कर सकते हैं। किसी सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है बाकी मुझे कमेंट बॉक्स में अपना लिखना सवाल ज़रूर याद रखिएगा। Thank you very much.